हम दोनों राउन गांदी और नरेन्द मोदी ब्रश्ट चार पे डिवेट करें आप अपनी बात बोलो मैं अपनी बात बोलता हूँ आपको जो बोलना है बोलो ब्रश्ट चार पे आपको जो बोलना है बोलो मेरे साइड में खड़े हो जाओ और मुझे 15 मिनट दे दो आपके सामने राफायल की बात करने के लिए 15 मिनट आप देख ले ना भाईया नरेन्द मोदी इस देश को अपना चेहरा नहीं दिखा पाए गा मैं क्या सवाल पूछूँगा नरेन्द मोदी जी से पूछूँगा कि नरेन्द मोदी जी आपने अने लंबानी को 30,000 करोड रुपे क्यों दिये नरेन्द मोदी जी मुझे बताईए जब आप फ्रांस गए क्या आपके साथ अने लंबानी गया था हाँ या ना नरेन्द मोदी जी मुझे बताईए फ्रांस के राष्ट्रपती ने आपके बारे में बोला कि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने मुझे बताया है कि हिंदुस्तान एरो नाटिकल लिमिटेड कंपणी को कॉंट्रेक नहीं मिलेगा अने लंबानी को कॉंट्रेक मिलेगा फ्रांस के राष्टे पती ने बताया कि चोकीदार फ्रांस के राष्टे पती ने बोला प्रेस से बोला कि आप ये फ्रांस के राष्टे पती को कहा कि पांच सो चब्श करोर रुपए देने की जरूरत नहीं है हिंदुस्तान की सरकार 16 सो करोर रुपए एक हवाई जहाज के लिए देगी यह सवाल मैं नरेन नमोदी जी ते पूछूँगा और जैसे ही मैं उनके सामने चेहरे के सामने यह सवाल पूछूँगा नरेन नमोदी जी का चेहरा देखते ही पूरे हिंदुस्तान को पता लग जाएगा चोकीदार चोड है देखिए अभी सुप्रीम कॉर्ट के सुप्रीम कॉर्ट में चीफ जस्टिस ने साफ कहा है कि नरेन नमोदी जी ने राफायल मामले में बरश्टा चार किया देख बज़े रात को CBI का डिरेक्टर कहता है मैं तो इंक्वाइरी करूँगा नरेन्द मोदी जी ने उनको निकाला कहा नहीं तुम इंक्वाइरी नहीं करोगे मैं चोकीदार हो तुम चोकीदारी नहीं कर सकते हो तुम कौन होते हो देश का तो एकी चोकीदार है उसका नाम नरेंद्र मोधी सुपीम कौट कहता है नहीं नहीं सीबी आई डिरेक्टर का वापस लाओ सीबी आई डिरेक्टर वापस आता है नरेंद्र मोधी कहता है नहीं भईया तुम सीबी आई के डिरेक्टर हो चौकीदार ही नहीं कर सकते चौकीदार तो सिर्फ मैं हूँ चलो मार निकलो यहां से उसको उठा के फेक दिया डिफेंस मिनिस्ट्री के लोग कहते है नरेंद्र मोदी ने फ्रांस की सरकार के साथ फ्रांस की कंपनी के साथ सीधा सौधा किया है एरफोर से 30,000 करोर रुपए चुराए कहते हैं कि 526 करोर का अवाईजाज 16,000 करोर रुपए में नरेंद्र मोदी ने करीद वाया कहते हैं कि राफाईल अवाईजाज देरी में आएगा क्योंकि नरेंद्र मोदी ने कांट्रेक बदला हिंडू अगवार में आया उसके बाद नरेन नमोदी जी कहते है हम सब चोकिदार पुरा देश चोकिदार अच्छा जब आप प्रणाम मंत्री बनने थे तो आपने कहा मुझे चोकिदार बनाओ मैं चोकिदार ही करूँगा अब चोरी पकड़ी जाई कहते हो पुरा देश चोकिदार नरेन नमोदी जी ये पुरा देश चोकिदारों का नहीं है इस देश में किसान है मज़ूर है छोटे दुकांदार है छोटे बिजनेस चलाने वाले लोग है मिडल साइज बिजनेस चलाने वाले लोग है करोणों लोग है और इन सब का आपने नुकसान किया है नोट बंदी गबबर सिंग टैक्स ने इनकी जिंदगी नश्ट की इसलिए कॉंग्रेस पार्टी नियाई योजना दे रही है आपने इनसे पैसा छीन कर उद्योग पतियों का दिया हम अने लंबानी से पैसा छीन कर इनको देने वाले हैं ओ भाईया अभी शुरू आत है अभी शुरू आत है मैं बता रहा हूँ मैंने काम शुरू नहीं किया है यह जो 22,000 रुपे हैं न यह पहला छोटा सा कदम है मद्यप्रदेष राजिस्तान चत्सगार में मैंने साथ बोल दिया था मैं नहीं जानता दस दिन के अंदर चुनाव जीतने के बाद कॉंग्रेस पार्टी मद्यप्रदेष राजिश्तान चत् तस गर के सब किसानों का कर्जा माफ़ कर देगी दस दिन नहीं लगे दो दिन में हमने कर दिया मैं अने लंबानी का चौकिदार नहीं हूँ मैं जनता के लिए काम करता हूँ मैं किसानों की लड़ाई लड़ता हूँ 22,000 करोर रुपया आपके करजमा करवाये थे कॉंग्रोस पार्टी ने यूपिये के समय आपके जमीन की लड़ाई लड़ी जमीन अगे करन बिल मिल भी आपको मार्केट रेट से चार गुना जादा पैसा आपकी जेब में अगर आपकी जमीन चाती है और आपसे बिना पूछे